Accounting no problem, मैं आपका स्वागत है, मैं हूँ RT Teleprime की इस वीडियो सीरीज के आज के अध्याय में हम आपको बताएंगे कि Teleprime में Contra Voucher क्या है और उसमें Transaction कैसे Record करते हैं इसके पहले वाली वीडियो में हमने आपको Payment Voucher क्या है और उसमें Transaction कैसे Record करते हैं ये बताया था और उसके भी पहले Receipt Voucher वाली वीडियो में हमने आपको Transaction को Record करने के तरीके को सरल और विस्तुरेत रूप में समझाया था इसके अलावा उसमें हमने Tally के Company Features और Configurations का भी उप्यूग किया था यहां हम आपको यह भी बता दें कि यही तरीका सभी Vouchers में Transactions Record करने के लिए है इसलिए हमारा आपसे निवेधन है कि Transactions को अच्छे से समझने के लिए उन वीडियो को ज़रूर देखें और एक बार ध्यान रखें आपको सिर्फ वीडियो देखने से फाइदा नहीं होगा यदि आप इस वीडियो का सही लाव लेना चाहते हैं तो जैसा आपको वीडियो में समझाया गया है ठीक उसी तरह 2-3 बार प्रैक्टिस ज़रूर करें से और आएए अब पहले हम kontra voucher को समझ लेते हैं जब कैश अकाउट से patti cash cash account से बैंक अकाउंट बैंक अकाम। बैंक अकाउंट से कैश अकांट या फिर एक बैंक कांउन से दूसरे बैंक अकाउंट में फन ट्रांसफर किया जाता है तो उनकी ट्रांजेक्शन को रिकॉर्ड करने के लिए इस वाउचर का उप्योग किया जाता है कि इसे हम एक चित्र के माध्यम से समझ सकते हैं यहां मतुपन बात यह है कि अभी हमने कॉंट्रा वाउचर में जो ट्रांसफर बताए हैं उनमें कैश अकाउंट और बैंक अकाउंट दोनों ही हमारे हैं इसमें बाहर की कोई पार्टी समलित नहीं है यानि कॉंट्रा वाउच पैसा एक जेब से निकाल कर दूसरी जेब में रखने के लिए किया जाता है ट्रांसिक्शन पहचानने वाली वीडियो में हमने कॉंट्रा वाउचर से संबंधित कुछ ट्रांसिक्शन छांक लिए थे उन्हें यहां पर हम फिर से बताएंगे और उनके आधार पर कॉंट्र ट्रांसिक्शन में प्रभावित होने वाले दो खाते कौन से हैं ट्रांसिक्शन को ध्यान से देखें यहां बैंक में नकद रुपए जमा किये हैं यानि कैश गया है तो यह हुआ एक खाता अब दूसरा खाता देखते हैं कैश कहां गया है या किसे दिया है तो कैश बैंक म यानि cash का खाता real account है और bank का खाता personal account, अब तीसरा सवाल कौन सा खाता debit होगा और कौन सा credit, तो bank में हमने रुपए जमा किये हैं या कह सकते हैं कि bank को रुपए दिये हैं, तो bank हुआ पाने वाला, bank account personal account है और personal account के लिए नियम है debit the receiver, पाने वाले को debit करो, मतलब यहाँ पर bank account debit होगा, अब हम तेखते हैं दूसरे खाते को जो cash का है, यह real account है और real accounts के लिए नियम है credit what goes out, यानि जो वस्तु व्यापार से जाए उसे credit करो, अब यहाँ पर जो चीज गई है वो है नकदी यानि cash, इसका मतलब यह हुआ कि cash account credit होगा, तो चलिए tally में इस transaction को record कर लेते हैं, यहाँ हमने tally में अपनी company open कर ली है, अब transaction को record कर लेते हैं, अब हम gateway of tally पर हैं, यहाँ हमें transactions hiding के अंतरगत vouchers में जाना होगा, और उसके ल उनके आगे उनके shortcuts दिखाई पढ़ रहे हैं, ctrl voucher के लिए f4 key press करें, यह देखिए, ऐसा करते ही ctrl voucher creation window open हो गई है, यहाँ एक महतुपुन बात पर ध्यान दें कि जिस तारीख में कोई transaction होता है, tally में उसी तारीख में उसे record किया जाता है, हम जो transaction record करना चाहते हैं, वो 2 April का है, तो हम f2 key press करके यहाँ पर 2 April type कर देंगे, और enter press कर देंगे, enter press करते ही हम particulars में आ गए हैं, जिसमें CR यानि credit दिखाई पढ़ रहा है, साथी right side में एक list of ledger accounts दिखाई पढ़ रही है, इस list में महतुपुन बात यह है कि यहाँ सिर्फ वे ही ledgers दिखाई पढ़ते हैं जो bank और cash से संबंधित होते हैं, क्योंकि contract voucher में इन दोनों के बीट जो transactions होते हैं, केवल वही record किये जा सकते हैं, credit में हम cash account select कर रहे हैं, देखे ऐसा करते ही cash account में जो balance है वो दिखाई पढ़ रहा है, इसे हम अलग से भी लिख लेते हैं, इसके बाद यहाँ हमें amount में 20,000 type करना हैं, पर अभी हम आपको कुछ समझाना चाहते हैं, इसलिए 20,000 की जगह पर हम 1,20,000 type करके enterprise कर रहे हैं, यह देखे ऐसा करते ही नीचे negative cash की warning आ रही है और जितना cash कम है उसका amount भी लिखा हुआ आ रहा है, ध्यान दे, हमारे पास जो cash account का balance है और transaction में हम जो amount record करने जा reference है, कहने का मतलब यह है कि यदि आप यह transaction record करना चाहते हैं, तो आपकी books में इतना cash और होना चाहिए, यदि आप इसे अंदेखा करके आगे बढ़ने के लिए enterprise करते हैं, तो रेखी, यह balance जितना कम है, वो यहाँ भी लाल रंग में लिखा हुआ दिखाई पढ़ रहा है, यदि आप इस तरह की warning के बाद भी transaction record करना चाहते हैं, तो कर सकते हैं, transaction record करने की process वैसी ही रहेगी, जैसी हम आपको आगे बताने वाले हैं, यहाँ पर एक बात ध्यान रखें, यदि आप चाहते हैं कि transaction record करते समय negative balance होने के बाद भी negative cash की warning ना आए, तो उसके लिए आपको F12 की press करके, one on negative cash balance इस option को no करना होगा, और उसके बाद window को accept करना होगा, हम ऐसा नहीं चाहते हैं, इसलिए escape की press करके वापस पहली वाली screen पर चलते हैं, हमें एक लाग बीस हजार के इस्थान पर बीस हजार ही चाहिए, उसके लिए back space की press करें, यहाँ पर amount change कर दें, अब enter press करें, यह देखिए, अब cursor DR यानि debit पर आ गया है, आगे बढ़ने के लिए enter press करें, यहाँ हमें bank account यानि state bank of India को debit करना है, तो उसे select करेंगे, फिर enter press करेंगे, यह देखिए ऐसा करते ही, जो राशी credit में लिखी हुई थी, वही राशी debit में भी आ गई है, enter press करें, bank allocation window आएगी, यहाँ पर हमें कुछ भी change नहीं करना है, इसलिए हम enter press कर रहे हैं, ऐसा करते ही, cash denomination window आएगी, यदि आप जिस तरह के notes bank में जमा कर रहे हैं, उसका record रखना चाहते हैं, तो details भरते हुए आगे बढ़ें, और यदि आप record नहीं रखना चाहते हैं, तो enter press करते ह हुए आगे बढ़ जाएं, हम वापस contra voucher creation screen पर आ गए हैं, यहाँ narration में being bank account opened in SBI with rupees 20,000 cash, टाइप करके हम इस voucher को accept कर रहे हैं, अब देखते हैं, दूसरा transaction, 31 मही को हमने state bank of India से check द्वारा 5000 रुपए नकद निकाले, पहला सवाल यह कि इस transaction में प्रभावित होने वाले दो खाते कौन से हैं, ट्रांजिक्शन को ध्यान से देखें, यहाँ पर check के माध्यम से bank से रुपए निकाले गए हैं, तो bank हुआ पहला खाता, अब दूसरा खाता देखते हैं, bank से नकदी निकाली गई, इसलिए दूसरा खाता हुआ cash का, अब आता है दूसरा सवाल कि खाते किस प्रकार के हैं, bank का खाता personal account है, और नकदी यानि cash का खाता real account है, चलिए अब list of accounts में देख लेते हैं, यह देखिए, bank का account, personal account है, नकदी का खाता देख लेते हैं, यह देखिए, नकदी का खाता real account है, यहां हमने दोनों खातों को confirm कर लिया है, अब आता है तीसरा सवाल कि कौन सा खाता debit होगा और कौन सा credit, bank account, personal account है, और personal accounts के लिए नियम है, credit the giver, यानि देने वाले को credit करो, अब यहां हमने bank से रुपए निकाले, यानि bank ने हमें रुपए दिये हैं, तो देने वाला हुआ bank, इसका मतलब bank account credit होगा, अब देखते हैं दूसरा खाता जो cash का है, cash account, real account के अंतरगत आता है, और real accounts के लिए नियम है, debit what comes in, यानि जो वस्तु व्यापार में आए, उसे debit करो, यहां पर हमारे पास cash आया है, इसका मतलब ये हुआ कि cash account debit होगा, आये अब list of accounts से भी इसे confirm कर लेते हैं, उसके लिए पहले हमें ये देखना होगा कि इस transaction का दोनों खातों पर क्या प्रभाव पढ़ रहा है, हमने bank से रुपया निकाला, मतलब bank का balance कम होगा, और हमारे पास cash आया है, मतलब cash account का balance बढ़ेगा, आये हम list of accounts पर चलते हैं, यहां देखे, bank account assets में आता है, और उसके लिए नियम है, यदि balance decrease हो तो उसे credit करो, अब cash account देख लेते हैं, ये भी assets में आता है, पर इसका balance increase हो रहा है, और assets में increase के लिए नियम है, उस खाते को debit करो, यानि ये confirm हो गया कि हमने golden rules of accounts की सायता से जो नियर ने लिया था, वो सही है, आये अब टेली में इस transaction को record कर लेते हैं, अभी हमारे सामनी contra voucher खुला हुआ है, सबसे पहले यहां F2 की press करके वो तारीख डालें जिस तारीख में transaction हुआ है, enter press करें, यहां credit में हमें State Bank of India को select करना है, और यहां amount type कर दें, अब enter press करें, enter press करते ही bank allocations window आएगी, space bar press करें, transaction type select करें और फिर पूछी गई जानकारी type करने के बाद enter press कर दें, हम वापस contra voucher creation screen पर आगए हैं, यहां पर DR याने debit दिखाई पढ़ रहा है, आगे बढ़ने के लिए enter press करें, यहां debit में हमें cash account को select करना होगा, enter press करें, देखें ऐसा करते ही हमने जो राशी credit में लिखी थी वही राशी debit में भी आ गई है, enter press करें, अब यहां transaction का संक्षिप्त विवरन यानी narration type कर दें, अब enter press करते हुए इस voucher को accept कर लें, आए, अब short में एक और transaction record करके देख लेते हैं, एक जून 2020 को हमने State Bank of India के check number 123322, dated 1 जून 2020 से 5,000 रुपए Bank of महराश्र में transfer किये, यह आप देख सकते हैं, इस transaction में प्रभावित होने वाले दो खाते हैं, State Bank of India और Bank of महराश्र, यह दोनों ही खाते bank के हैं, जो की personal account है, Golden Rules of Accounting के अनुसार State Bank of India का खाता credit होगा और Bank of महराश्र का खाता debit होगा, आए, इस transaction को record कर लेते हैं, F2 की प्रेस करके तारीख एक जून कर दें, Credit में State Bank of India सेलेक करें, Amount डालें, Bank Allocations में Space Bar प्रेस करके Transaction Type सेलेक करें, Instrument Number में Check Number डालें, Instrument Date में Voucher की तारीख आ रही है और यही तारीख हमारे चेक की भी है, आगे बढ़ें, Debit में Bank of महराश्य सेलेक करें, Enterprise करके आगे बढ़ें, यहां फिर से Bank Allocations window आएगी, जिसमें हमने पहले जो details दी थी वो by default आ रही हैं, Enterprise करते हुए आगे बढ़ें, यहां पर हमें उस Bank का नाम टाइप करना होगा, जिस Bank का यह चेक है, नाम टाइप करना हम आपको पहले ही बता चुके हैं, नीचे, Narration Type करें और इस Voucher को Accept कर लें, इससे पहरे वाली दो वीडियो में हमने Receipt Voucher और Payment Voucher के बारे में बताया था, और इस वीडियो में हमने Contra Voucher के बारे में बताया, संबवतर आपने इन तीनों Vouchers में एक महत्वून बात पर ध्यान दिया होगा, कि इन सभी Vouchers का संबंध Cash और Bank से होता है, इसके बाद वाली वीडियो में हम क्रमशर, Stock Groups, Units of Measure और Stock Items के बारे में बताएंगे, और ये भी बताएंगे कि Sales Voucher और Purchase Voucher में Transactions Record करने के पहले इनी समझना क्यों ज़रूरी है, अभी हमने Contra Voucher में जो Transactions Record किये हैं, उन्हें हम Day Book में कैसे देख सकते हैं, और इन Transactions में हमने जो लेजर उप्यों किये हैं, उन पर इन Transactions का क्या प्रफाव पड़ा, ये हम आपको सभी Vouchers को समझाने के बात समझाएंगे.